अस्सलाम वालेकुम भाई, अस्सलाम वालेकुम भाभी।
अहमद और अली स्टेज पर जाते ही अलीसा मुकसिम की तरफ देखते मुस्कुराते हुए बोली, जबकि अलीसा की तो पूरी की पूरी आंखें ही खुल गई उन्हें खुद को भाभी बोलता देखकर। नालायको, भाभी नहीं हूँ मैं, तुम लोगों की इतनी जल्दी रिश्तेदारी भी बदल ली। अलीसा उन दोनों को घूरते हुए बोली।
वो भाभी।
अलीसा की तरफ देखते हुए अली बोला, शट अप। उसे दोबारा भाभी बोलता देखकर अलीसा फ़ौरन चिढ़ कर बोली,
मेरा मतलब है आप ही जान, हमें भाई ने बोला था कि हम आपको कभी कभी भाभी बुला लिया करें, क्योंकि भाई हमारे भाई हैं, इस लिहाज से आप हमारी भाभी भी लगती हैं।
अली ने उससे तफसीली रिश्तेदारी समझाई। अली की बात सुनकर अलीसा ने एक दफ़ा घूर कर मुकसिम की तरफ देखा जो अपनी मुस्कुराहट छुपाने की कोशिश कर रहा था, और फिर अली और अहमद से मुखातिब हुई, अगर अब तुम दोनों में से किसी ने भी मुझे भाभी बोला ना तो तुम दोनों को मेरे हाथों से कोई नहीं बचा सकेगा, मेरी ये बात याद रखना। अलीसा उन्हें उंगली उठाकर वार्न करते हुए बोली, जबकि अलीसा को गुस्सा करते देखकर उन दोनों ने ज़ोरों शोर से हाँ में सर हिलाया था, यानी अब तो वो ये हरकत नहीं करेंगे क्योंकि वो अपनी बहन के हाथों मरना बिल्कुल नहीं चाहते थे।
क्या हुआ आप ही इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं आप?
आसिम अलीसा के करीब आते हुए बोला तो अलीसा का गुस्सा एक सेकंड के अंदर ख़त्म हुआ था। कुछ नहीं, तुम कैसे हो? अलीसा आसिम के गले मिलते मुस्कुराते हुए बोली, जबकि मुकसिम देखता ही रह गया कि कैसे वो एक सेकंड में अपने भाई को देखते ही सारा गुस्सा भूल चुकी थी।
अल्हम्दुलिल्लाह आप ही, मैं तो ठीक हूँ, आप बताएं आप कैसी हैं?
आसिम अपनी बहन की पेशानी पर मोहब्बत भरा बोसा देते हुए बोला, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। उमर कहाँ है? अलीसा की नज़रें अब उमर को तलाश कर रही थीं।
वो देखें, आप भाई मामा और बाबा के साथ इधर ही आ रहे हैं।
आसिम दूसरी तरफ इशारा करते हुए बोला, जहाँ सरदार साहब आमना बेगम और उमर के साथ उनकी तरफ ही चलते हुए आ रहे थे। अस्सलाम वालेकुम बाबा जान। अलीसा बोलती फ़ौरन ही सरदार साहब के गले लग गई।
वालेकुम सलाम, कैसा है मेरा बच्चा, ठीक हो ना?
सरदार साहब अलीसा की पेशानी चूमते हुए बोले, अल्हम्दुलिल्लाह बाबा जान, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अलीसा सरदार साहब से बोलती आमना बेगम से मिलने लगी।
और सुनाओ बरखुदार, कैसे हो?
सरदार साहब मुकसिम के कंधे पर हाथ रखते हुए बोले तो वो भी मुस्कुरा कर खुशदिली से उनसे मिला और अब वो लोग अपनी ही बातों पर मसरूफ़ हो गए थे, जबकि दूसरी तरफ उन पांचों बहन भाइयों की छोटी मोटी नोक-झोंक चल रही थी। अलीसा ने देखा कि इफ़रा अकेली ही स्टेज पर बैठी है, जबकि जहांज़ेब उसके पास मौजूद नहीं था, तो अलीसा अपने भाइयों को लेती उसके पास चली गई और उन्हें एक साथ देखते मरियम और आयशा भी उन्हीं के साथ जाकर बैठ गईं। अब मंजर ये था कि स्टेज पर वो सब अपनी बातों में इस कदर मसरूफ़ थे कि उन्हें ये होश ही नहीं था कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मेहमान उन्हीं के फंक्शन को अटेंड करने आए हैं, जबकि उन्हें तो ऐसे लग रहा था जैसे फंक्शन उनका नहीं किसी और का हो और रिसेप्शन पे ये किसी और के आए हों, क्योंकि जहांज़ेब भी गायब था और मुकसिम भी। जहांज़ेब और मुकसिम लॉन में दाखिल हुए तो उन्होंने देखा कि स्टेज पर पूरा ग्रुप बनाए बैठे वो लोग बातों में मसरूफ़ हैं।
अलीज़ा जो कि दूसरे सोफे पर बैठी थी, उसे आसिम खाना खिला रहा था, जबकि उमर और अहमद खाना खाते हुए उससे पता नहीं कौन सी बातें करने में मसरूफ़ थे। और दूसरी तरफ इफ़रा के सामने अली बैठा हुआ था और उसके दाएं बाएं मरियम और आयशा मौजूद थी। अली इफ़रा से पता नहीं कौन से सवालात कर रहा था, जिसके इफ़रा मुस्कुराकर फ़ौरन जवाब दे रही थी और साथ वो लोग खाना खा रहे थे।
ओए, ये तेरा साला मेरी बीवी से कौन से सवाल जवाब कर रहा है?
जहांज़ेब सामने देखते हुए हैरत से बोला।
मुझे क्या मालूम, खुद जाकर पूछ।
मुक्सिम जहांज़ेब से बोलता अलीज़ा की तरफ बढ़ गया, जबकि जहांज़ेब भी उसके पीछे ही था।
हम लोग कुछ देर के लिए मंजर से गायब क्या हुए? तुम लोगों ने तो हमारी बीवी पर कब्जा ही कर लिया।
मुक्सिम उस ग्रुप को देखते हुए बोला।
बस देख लें, अब हम अपनी बहनों को अकेला तो नहीं छोड़ सकते थे।
उमर उन दोनों की तरफ देखते मुस्कुराते हुए बोला।
चलो फिर शाबाश उठो, अब हम आ गए हैं तो तुम लोगों की फेवर की ज़रूरत नहीं।
मुक्सिम उन्हें उठने का इशारा करते हुए बोला।
नहीं, अब तो हम कहीं नहीं जा रहे, बल्कि अब आपको भी हमें ज्वाइन कर लें।
आसिम उन दोनों की तरफ देखते हुए बोला।
जी हाँ, ये लोग कहीं नहीं जाएंगे, आपने बैठना है तो बैठे,
अलीज़ा मुक्सिम की तरफ देखती हुई बोली।
वरना आप जा सकते हैं।
अब की बार इफ़रा बोली तो जहांज़ेब ने हैरत से इफ़रा की तरफ देखा और फिर मजबूरन उन्हें उनके ग्रुप का हिस्सा बनना ही पड़ा। मुक्सिम सीधा जाकर अलीज़ा के साथ ही बैठा था, जबकि जहांज़ेब को देखते आयशा उठकर मरियम के साथ बैठी थी ताकि जहांज़ेब बैठ सके। आयशा के उठते ही जहांज़ेब चलता इफ़रा के साथ जुड़कर बैठ गया।
आप ही बताएं ना, आपने भाई को पहली बार कब देखा था?
अली इफ़रा की जानिब देखते हुए बोला।
मैंने पहली बार, मुझे नहीं याद कि मैंने पहली बार इन्हें कब देखा था, लेकिन ये तो मेरे घर में ही रहते थे, इसलिए मैंने इन्हें रोज़ ही देखा हुआ है।
इफ़रा अली की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए बोली।
ओ अच्छा।
अली समझने वाले अंदाज में सर हिला गया।
और भाई आपने?
इस बार अली ने जहांज़ेब से पूछा।
बेटा, जब ये पैदा हुई थी मैंने इसे तभी देख लिया था और फिर इसे हमेशा देखता ही आया हूँ। अब आगे भी सारी ज़िंदगी इसी की शक्ल को देखना है।
जहांज़ेब अली की तरफ देखते मुस्कुराते हुए बोला तो उसकी आखिरी बात सुनकर इफ़रा ने उसे घूरा, जबकि सबने अपनी मुस्कुराहट दबाई थी। तो कोई एहसान नहीं करना आपने देखकर, मैंने भी आपकी शक्ल शरीफ सारी ज़िंदगी ही देखनी है। इफ़रा भी बेनियाजी से बोली।
मिसेस, अपनी शक्ल शरीफ तो मैं बहुत अच्छे से दिखाऊंगा, बस कुछ देर सब्र करो।
जहांज़ेब झुकते उसके कान में सरगोशी करता है, उसका खून खुश्क कर चुका था।
बेगम, शोहर यहाँ भूखा बैठा है, शोहर की आपको ज़रा परवाह नहीं, और कैसे सुकून से बैठकर आप खाना खा रही हैं, कुछ तो ख्याल करो यार।
मुक्सिम झुकते हुए लीसा के कान में हल्की आवाज़ में बोला। तो आप भी खा लें, मैंने आपको मना थोड़ी किया है। लीसा उसके सामने पड़े खाने की तरफ इशारा करते हुए बोली।
ऐसे तो बिल्कुल नहीं खाऊंगा।
मुक्सिम पीछे सोफे से टेक लगाते हुए बोला। फिर? अलीसा उसकी तरफ सवाली नज़रों से देखते हुए बोली।
खाना तो एक ही सूरत में खाऊंगा, अगर तुम अपने प्यारे प्यारे हाथों से खिलाओगी तो आज तुम्हारा शोहर खाना खा ही लेगा, और अगर नहीं तो फिर कोई बात नहीं, मुझे भूखा रहने में कोई मसला नहीं।
मुक्सिम अलीसा की जानिब देखते हुए लापरवाही से बोला।
मीर, मैं कैसे सबके सामने? अलीसा इधर उधर देखते हुए बोली, जबकि उनके पास से उमर, अहमद और आसिम उठकर इफ्रा और जहांज़ेब के पास जा चुके थे और अब वो पूरी टीम बातों में मसरूफ़ थी, जबकि ये दोनों उस सोफे पर बिल्कुल अकेले बैठे थे।
ये तो तुम्हारे हाथ में है बेगम कि तुम्हें इन लोगों की परवाह है या अपने शोहर की।
मुक्सिम अब उसका सब तस्वा रहा था। मीर, यहाँ नहीं प्लीज़, मैं आपको रूम में खिला दूंगी, पक्का वादा। अलीसा मुक्सिम से वादा करती बोली तो मुक्सिम ने अपनी मुस्कुराहट दबाई, क्योंकि वो तो सिर्फ उसे तंग कर रहा था। वो ये नहीं चाहता था कि वो सबके सामने उसे खाना खिलाए और सबकी नज़रों में आने का बायस बने। जो भी हो, उसे अपनी इज़्ज़त से ज़्यादा अलीसा की इज़्ज़त ज़्यादा अजीज़ थी और वो समझ रही थी कि मुक्सिम बिल्कुल सीरियस है और अगर उससे वाकई मुक्सिम को खाना ना खिलाया तो उसे बुरा लगेगा या फिर वो अलीसा से नाराज़ हो जाएगा। उसकी मासूम सी सोच पर मुक्सिम को बेख्तियार प्यार आया। मुक्सिम ने अलीसा की तरफ देखा जो इल्तिजाइया नज़रों से उसी की तरफ देख रही थी।
चलो ठीक है बेगम, इतनी फेवर तो कर ही सकता हूँ।
मुक्सिम उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते बोला तो अलीसा भी मुस्कुरा दी। पता नहीं क्यों, मगर अब उसे ऐसे लगता था जैसे मुक्सिम उसकी कभी कोई बात नहीं डालेगा और अब तक होता भी ऐसा ही आया था। वो उसकी कोई बात नहीं डालता था, बल्कि वो खुशी खुशी उसकी बात मानने को हर वक्त तैयार रहता था।
Okay thank you.
Alisa मुक्सिम की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोली तो वो भी मुस्कुरा दिया। फंक्शन अपने इख्तिताम पर पहुंचा तो सब मेहमान अपने अपने घरों को चले गए, जबकि हवेली में रुकने वाले तमाम अफराद अपने अपने कमरों में रवाना हो चुके थे। वैसे भी अब रात के बारह बज रहे थे तो सबके सोने का वक्त था। रात के बारह बजे अलीसा वलीमे की एक ड्रेस में खड़ी किचन में मुक्सिम के लिए खाना गर्म कर रही थी। बाकोल उसके उसे अपना वादा बहुत अच्छे से याद था। खाना गर्म करके उसे एक ट्रे में रखा और कदम कमरे की जानिब बढ़ाए। अलीसा कमरे में दाखिल हुई तो देखा मुक्सिम कमरे में मौजूद नहीं था। खाने की ट्रे टेबल पर रखी, उससे घड़ी की तरफ देखा जो रात के बारह बजा रही थी। फिर एक बार बैल्कोनी की तरफ देखा जहाँ पर आसमान पर चांद सितारे पूरे आबोताब से चमक रहे थे। अलीसा ने एक कदम चेंजिंग रूम की तरफ बढ़ाए और कपड़े चेंज करने चली गई, क्योंकि अब तो उसे भी थकावट महसूस होने लगी थी। मुक्सिम कमरे में दाखिल हुआ तो अलीसा उसे कमरे में नहीं दिखाई दी, जबकि सामने टेबल पर खाने की ट्रे देखकर उसके होंठों पर दिलफरेब मुस्कुराहट रेंग गई थी। वो जानता था कि उसकी शहजादी अपना वादा ज़रूर पूरा करेगी, मगर वो थी कहाँ? उसकी बेकरार निगाहों ने अलीसा को ढूंढा जब वो चेंजिंग रूम का दरवाज़ा खोलती बाहर आती हुई दिखाई दी। वो अपने बालों से उलझी हुई थी जो शायद खुल नहीं रहे थे। बालों में लगी हुई पिंस की वजह से उसे जिद्दोजहद में वो इतनी मसरूफ़ थी कि उसे नज़रें उठाकर सामने मुक्सिम को देखा ही नहीं था। वो चलती हुई ड्रेसिंग टेबल के सामने आन खड़ी हुई थी। मुक्सिम ने उसे खुद से ऐसे जिद्दोजहद करते देखकर अपना कोट उतारते बेड पर रखा और अपने बाजुओं के कफ कोहनियों तक फोल्ड किए चलता हुआ अलीसा के पीछे आन खड़ा हुआ।
क्या हुआ?
अलीसा को अपने बिल्कुल पीछे से मुक्सिम की भारी गंभीर आवाज़ सुनाई दी तो उसे झटके से सर उठाकर आईने में देखा, जहां मुक्सिम बिल्कुल उसके पीछे खड़ा शोक नज़रों से उसे ही देख रहा था। वो ये खुल ही नहीं रही, अलीसा अपने सर में लगी पिंस की तरफ इशारा करते हुए बोली तो मुक्सिम ने उसके हाथ उसके बालों से हटाते हुए उसकी पिंस निकालने लगा।
ड्रेस क्यों चेंज कर लिया इतनी जल्दी?
मुक्सिम उसके बालों से पिंस निकालते हुए बोला, वो मुझे चुभ रहा था और गर्मी भी लग रही थी और मैं थक भी गई थी और आप रूम में भी नहीं थे और मुझे लगा कि आप शायद लेट आएंगे, इसलिए मैंने चेंज कर लिया। अलीसा ने मुक्सिम को पूरी तफसील बताई।
अपने ही वलीमे की रात को कौन बेवकूफ़ अपनी बीवी को अकेला छोड़ता है?
मुक्सिम उसके बाल उसके कंधे से हटाकर दूसरे कंधे पर करते हुए बोला, क्योंकि सारी पिंस वो निकाल चुका था, जिसकी वजह से उसके बाल खुलकर उसके कंधों पर फैल चुके थे। वो आपका खाना? उसकी बेबाक बातों से बचने के लिए अलीसा ने उसे याद दिलाया कि वो उसके लिए खाना लाकर रख चुकी है।
हम्म, चलो।
मुक्सिम उसकी गर्दन पर लब रखते हुए बोला और फिर उसका हाथ थामते सोफे पर ले आया।
चलो खिलाओ।
मुक्सिम ट्रे अलीसा के आगे रखता हुआ बोला तो अलीसा ने कंफ्यूज होते एक निवाला तोड़ा और मुक्सिम की तरफ बढ़ाया।
हम्म, ऐसे नहीं।
मुक्सिम बोलता उसकी कमर में हाथ डाले एक झटके से उसे अपने बेहद करीब कर चुका था, जबकि मुक्सिम की इतनी नज़दीकी से अलीसा बौखला ही गई थी। बहुत हिम्मत करते अलीसा ने निवाला मुक्सिम के मुंह के करीब किया तो मुक्सिम ने उसकी आंखों में झांकते मुंह खोलते निवाला अपने मुंह में डाल लिया। दो से तीन निवाले अलीसा के हाथ से ही खाने के बाद मुक्सिम ने उसका हाथ अपने हाथ में थामा और अब अपने हाथ से एक निवाला बनाकर उसके मुंह के करीब किया, जबकि अलीसा ने हैरत से मुक्सिम की जानिब देखा। मैं तो खा चुकी हूँ, आप खाएं। अलीसा मुक्सिम की जानिब देखते हुए बोली,
मैं जानता हूँ कि तुमने कितना खाया है और कितना नहीं। अब आराम से मेरे साथ खाना खाओ, वरना मैं ज़बरदस्ती भी कर सकता हूँ।
मुक्सिम उसके मुंह में नवाला डालते हुए बोला तो अलीसा को मजबूरन उसे निकलना ही पड़ा। मुक्सिम जानता था कि अलीसा ने ठीक तरह से खाना नहीं खाया। जब मुक्सिम ने उससे बोला था कि जब तक वो उसे अपने हाथों से नहीं खिलाएगी वो खाना नहीं खाएगा, तभी अलीसा ने भी खाना छोड़ दिया था। और उससे पहले जो दो तीन निवाले उसने आसिम के हाथ से खाए थे वो ये भी जानता था कि उसने सिर्फ यही खाया है, उसके अलावा उससे कुछ भी नहीं खाया। मुक्सिम खाना खाने के बाद अपने कपड़े लिए फ्रेश होने चला गया, जबकि अलीसा ने बर्तन समेटे और साइड पर रख दिए और अब वो बालकनी में आ गई थी क्योंकि उसे वहाँ का मंजर बहुत हसीन लग रहा था। वहाँ पर बड़े काउच पर बैठती अलीसा आसमान पर चमकते चांद को देखने लगी। मुक्सिम चेंज करके आया तो उसे अलीसा बालकनी में बैठी हुई दिखाई दी। मुस्कुराता हुआ वो भी बालकनी में आ गया।
क्या देख रही हो बेगम?
मुक्सिम उसके साथ सोफे पर बैठते उसे अपने हसार में लेते हुए बोला तो अलीसा ने उंगली से चांद की तरफ इशारा किया तो मुक्सिम मुस्कुराया। ये मुकम्मल कितना खूबसूरत लगता है। अलीसा चांद की तरफ देखते हुए बोली, जो पूरा गोल था और चमकता हुआ बहुत खूबसूरत लग रहा था।
हाँ बिल्कुल, जैसे मैं और तुम मुकम्मल इतने खूबसूरत लगते हैं, वैसे ही ये चांद भी उतना ही खूबसूरत लगता है।
मुक्सिम उसके गाल पर शिद्दत से लब रखते हुए बोला, हम इस चांद की तरह हैं।
अलीसा की नज़रें अभी भी चांद की तरफ ही थी, जबकि वो सवाल मुक्सिम से कर रही थी।
हाँ, हम बिल्कुल इस चांद की तरह हैं जो कभी टूट नहीं सकता, हमेशा ऐसे ही मुकम्मल रहता है। बेशक उसे मुकम्मल होने में एक महीना लगता है, लेकिन ये कभी टूटता नहीं है और ना ही ये दो हिस्सों में बंटता है। तुम और मैं भी इसी तरह हैं, ना तो हम कभी भी जुदा होंगे और ना ही दो हिस्सों में बटेंगे।
मुक्सिम भी चांद की तरफ नज़रें टिकाता हुआ बोला, इंशाअल्लाह। अलीसा के मुंह से बेइख्तियार निकला था, जबकि शायद वो ये तो भूल ही गई थी कि वो किसके हसार में कैद है। अलीसा के इंशाअल्लाह बोलने पर मुक्सिम ने झटके से उसकी तरफ देखा था। आज वो मुक्सिम को मुकम्मल यकीन हो गया था कि अलीसा भी उससे मोहब्बत करती है, क्योंकि उसने कभी इज़हार नहीं किया था, मगर आज उसकी आंखों में साफ वाज़ेह था कि मुक्सिम उसके लिए क्या है और ये रिश्ता उसके लिए क्या है।
अब ज़रा बेगम इस चांद से नज़रें हटाकर अपने शोहर की तरफ भी देख लें।
मुक्सिम ज़बरदस्ती उसका चेहरा अपनी तरफ करते हुए बोला तो अलीसा ने नज़रें उठाकर उसकी आंखों में देखा। अलीसा के देखने की देर थी कि मुक्सिम एक मिनट की भी देर किए बगैर उसकी सांसों को अपनी कैद में ले चुका था, जबकि मुक्सिम की अचानक ही की हरकत पर अलीसा ने मुक्सिम की शर्ट को मजबूती से अपनी मुट्ठियों में जकड़ चुकी थी। उसके लम्स में आज भी वही शिद्दत, वही जुनून था जो अलीसा ने कुछ दिन पहले महसूस किया था। अलीसा को अपनी सांसें बंद होती महसूस हो रही थी। उससे मुक्सिम के कंधे पर हाथ मारकर उसे रोकना चाहा तो मुक्सिम उसकी रुकती सांसें महसूस करता उसके लबों को आज़ादी बख्श गया और बागौर उसका चेहरा देखने लगा जो सुर्ख चेहरे से लंबे लंबे सांस लेती उसी के सीने से सर टिका गई थी। मुक्सिम ने उसके चेहरे से नज़रें हटाते उसकी गर्दन पर लब रखे थे, जबकि उसकी इस शरारत पर अलीसा पर कपकपाहट तारी हुई थी। मुक्सिम ने नरमी से अपने पासों में उठाया और कदम बेड की जानिब बढ़ाए, जबकि अलीसा बस उसके सीने में मुंह छुपाए हुए थी। मुक्सिम ने उसे लाकर फूलों की नर तरह नरमी से बेड पर लिटाया और अपनी शर्ट के बटन खोलता दूर उछाल चुका था, जबकि अलीसा से अपनी पलकों का भार उठाना बेहद मुश्किल हो चुका था। मीर प्लीज़, अलीसा ने उसे रोकना चाहा जो झुकते हुए उसकी गर्दन पर लब रख चुका था।
जाने मीर।
मुक्सिम खुमार भरी आंखों से अलीसा को बहके हुए लहजे में बोलता उसकी सांसें दोबारा कैद कर चुका था, जबकि अलीसा का इनकार वहीं का वहीं रह गया था। जहांज़ेब कमरे में दाखिल हुआ तो इफ्रा को कंबल में घुसे सोते पाया। उसे सोता देखकर जहांज़ेब को तपी चढ़ गई। मतलब उसे बोलकर भी गया था कि सोना मत, और वो जानबूझकर सो भी गई थी। जहांज़ेब ने अपना कोट उतार कर साइड पर रखा और चलता हुआ उसके सर पर आन खड़ा हुआ।
मुझे पता है कि तुम जाग रही हो, मुझसे छुपने का कोई फ़ायदा नहीं और ना ही तुम मुझसे बच सकती हो, इससे शराफत से खुद ही उठकर बैठ जाओ, वरना अगर मैंने उठाया तो तुम्हें मेरा तरीका बिल्कुल पसंद नहीं आएगा।
जहांज़ेब उसके सर पर खड़ा संजीदा लहजे में बोला, जबकि कंबल के अंदर जागती इफ्रा ने सख्ती से अपनी आंखें मीची थीं।
उसे अब अपनी बेवकूफ़ी पर अफसोस होने लगा था कि उसने ये सोने का ड्रामा क्यों किया। अगर जहांज़ेब को अब यकीन हो गया कि वाकई ही उससे ये ड्रामा किया है तो वो उसे इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगा।
तुम उठ रही हो या मैं अपने तरीके से उठाऊं?
जहांज़ेब उसे आखिरी दफ़ा वार्न करते हुए बोला, इफ्रा फिर भी टस से मस न हुई।
ठीक है, फिर तुम ऐसे नहीं मानोगी।
जहांज़ेब ने बोलते अपने पैरों को जूतों से आज़ाद किया और बेड पर चढ़कर एक झटके से उसकी साइड से कंबल को खींचते उसे अपने मजबूत शिकंजे में घेर चुका था, जबकि इफ्रा जो आगे ही खौफ से बेहाल हुई पड़ी थी, जहांज़ेब के अचानक इतने नज़दीक आने पर और घबरा गई। प्लीज़ छोड़े, नींद आ रही है मुझे, सोना है। इफ्रा अपना आप जहांज़ेब की कैसे छुड़वाने की कोशिश करते हुए बोली।
ये तो अब नामुमकिन है मिसेस, तुमने मेरी बात ना मानकर बहुत बड़ी गलती की है। मैंने बोला था ना कि सोना मत।
जहांज़ेब उसे मज़ीद नज़दीक करते हुए बोला, जबकि उसकी झुलसती सांसें अपने चेहरे पर महसूस करती इफ्रा की जान पर बन रही थी। तो आप ही इतना लेट आए हैं, मुझे नींद आ रही थी इसलिए मैं सो गई, अब आप मुझसे गिला क्यों कर रहे हैं? इफ्रा को अचानक याद आया कि जहांज़ेब भी तो लेट आया था, इसलिए वो सारे का सारा मलबा उसके सर पर डाल गई।
मैं लेट आऊँ या जल्दी, तुम मेरी बीवी हो, तुम्हारा फ़र्ज़ है कि मेरी हर बात मानो, और जब तक मैं कमरे में आ ना जाऊँ तब तक तुम सो मत। लेकिन यहाँ तो उल्टा ही हुआ है। मैं थोड़ा सा लेट क्या हो गया, तुम तो सोने की तैयारियाँ पकड़ ली।
जहांज़ेब उसे घूरते हुए बोला, मतलब अब अगर आप सारी रात कमरे में नहीं आएंगे तो मैं सारी रात नहीं सोऊंगी, सारी रात आपका जाकर इंतज़ार करूंगी। इफ्रा जहांज़ेब की तरफ सवालिया नज़रों से देखती बोली,
हाँ बिल्कुल, ये तुम्हारा फ़र्ज़ है और तुम्हें ये पूरा करना ही पड़ेगा। वैसे तो ऐसा मुमकिन नहीं मैं सारी रात अपनी बीवी से गाफिल रहूं, लेकिन कभी अगर ऐसा हो भी गया तो तुम्हें जागना ही पड़ेगा मिसेस, क्योंकि ये मेरा हुक्म है और तुम्हें ये मानना ही पड़ेगा। और अगर तुमने ना माना तो
जहांज़ेब बोलता हुआ एकदम से उस पर हावी हुआ था, जबकि इफ्रा ने सख्ती से आंखें मीच ली थीं।
तो मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगा जिसका तुमने सोचा भी नहीं।
जहांज़ेब उसके कपकपाते लबों पर नज़रें जमाता हुआ बोला और अगले ही पल उन पर झुक गया, जबकि इफ्रा बेड की चादर को ज़ोर से अपनी मुट्ठियों में जकड़ चुकी थी। सांसों की मुंतकिली का दौरानिया बढ़ने लगा। इफ्रा ने जहांज़ेब के सीने पर दोनों हाथ रखकर उसे पीछे करने की कोशिश की, मगर वो ज़रा सा भी नहीं हिला। कुछ देर बाद जहांज़ेब उसके होंठों को आज़ादी बख्शता पीछे हटा और उसका चेहरा देखने लगा, जो लंबे लंबे सांस लेती अपनी सांसें बहाल करने की कोशिश कर रही थी।
You are becoming the peace of my heart and I want this peace for the rest of my life.
तुम मेरे दिल का सुकून बनती जा रही हो और मुझे ये सुकून सारी ज़िंदगी के लिए चाहिए। जहांज़ेब उसके कान में सरगोशी करता उस पर झुका और झुकता चला गया, जबकि इफ्रा भी अपने शोहर अपनी मोहब्बत की दस्तरस में सुकून से आंखें मूंद गई थी। इस वक्त सब नाश्ते की टेबल पर मौजूद थे जब इफ्रा की खाला ने समरा बेगम को मुखातिब किया।
समरा, मैं कुछ दिनों के लिए अपने इलाज के लिए मुल्क से बाहर जा रही हूँ और मुझे सबा की फ़िक्र है कि वो कहाँ रहेगी, मगर सबा के कहना है कि वो इफ़रा के साथ तुम्हारे यहाँ ही रह लेगी। कुछ दिनों की ही बात है, मैं अपना इलाज करवा के आ जाऊँ, फिर सबा को वापस ले जाऊँगी। सबा की वालदा समरा बेगम की तरफ देखती बहुत नरम लहजे में बोली, ये कैसी बातें कर रही हो तुम? सबा हमारी अपनी बेटी है, ये उसका अपना घर है, ये बिल्कुल हमारी बेटियों की तरह है। जैसे हमें इफ़रा और लीसा अजीज़ हैं, वैसे ही हमें सबा भी अजीज़ है। तुम बिल्कुल भी फ़िक्र ना करो, सबा जितनी देर चाहे यहाँ रह सकती है, उससे कोई तकलीफ़ नहीं होगी। तुम आराम से अपना इलाज करवा कर मुतमईन होकर आओ। जवाब समरा बेगम की बजाय बीजान ने दिया था।
हाँ ठीक कह रही हैं बीजान, आप जितनी देर चाहें उतनी देर सबा को यहाँ छोड़ सकती हैं। इसे हम यहाँ कोई तकलीफ़ नहीं होने देंगे। आप बस जाकर अपना अच्छे से इलाज करवाएं।
अब की बार आलिम साहब सबा की वालदा की तरफ देखते हुए बोले, जी ठीक है भाई साहब। वो बोलती मुस्कुरा दी, जबकि दूसरी तरफ अलीसा को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी कि सबा उन्हीं के घर में रहेगी, क्योंकि शुरू दिन से ही उसे सबा कुछ ठीक नहीं लगती थी। अलीसा उसी सोच में डूबी ये भूल ही गई थी कि उसने हाथ में फोर्क पकड़ा हुआ है जिसमें ऑमलेट मौजूद था। जबकि मुक्सिम ने अलीसा की तरफ देखा जो पता नहीं कौन सी सोच में डूबी हुई थी, मगर हाथ में पकड़ा ऑमलेट खा ही नहीं रही थी। मुक्सिम की आंखों में शरारत चमकी, उससे अलीसा का वही हाथ पकड़कर अपने मुंह के करीब किया और वो ऑमलेट अपने मुंह में डाल दिया। अलीसा हैरत से मुंह खोले मुक्सिम की तरफ देख रही थी कि उससे ये क्या किया है। उसे तो यही समझ नहीं आई, जबकि खुद की तरफ मुसलसल अलीसा को देखता पाकर मुक्सिम ने अपने आगे से ऑमलेट का पीस फोर्क की मदद से उठाया और ज़बरदस्ती अलीसा का मुंह खुलवाते उसके मुंह में डाल दिया। और ये हरकत उससे इतनी अचानक और इतनी तेज़ी से की थी कि कोई भी उसे देख ना सका, जबकि अलीसा हक्की बक्की अभी भी मुक्सिम को ही देख रही थी।
बेगम खा लो इसे कि ये काम भी मैं सर अंजाम दूँ।
मुक्सिम चुकते उसके कान में सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला तो अलीसा ने फ़ौरन से उसे निकलना चाहा जो कि उसके गले में अटक गया था, जिससे उसे शदीद खांसी आना शुरू हो गई। उसे खांसा देखकर मुक्सिम ने फ़ौरन से पहले पास पड़ा पानी का गिलास उसके लबों से लगाया था, जबकि दो घूंट पानी पीने के बाद भी उसकी खांसी कम होने का नाम नहीं ले रही थी और वहाँ मौजूद तमाम अफराद अब परेशानी के आलम में अलीसा की तरफ देख रहे थे।
क्या हो गया है बच्चा, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है?
बीजान फिक्रमंदी से बोली। मुक्सिम अपनी कुर्सी से उठा और अलीसा की कमर सहलाने लगा। उसके ऐसे खांसने पर तो वो भी परेशान हो गया था।
फरी, कोई मीठी चीज़ लेकर आओ फ़ौरन।
मुक्सिम इफ्रा की जानिब देखते हुए बोला तो वो जल्दी से उठती भागकर किचन में गई थी, क्योंकि वहाँ कोई मीठी चीज़ मौजूद नहीं थी सिवाय जैम की, जो अलीसा खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। इफ्रा किचन में आई तो उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या लेकर जाए। फिर उससे फ्रिज खोली और उसकी नज़र में फ्रिज में पड़ी एक चॉकलेट पर गई। उससे फ़ौरन से पहले वो चॉकलेट निकाली और दोबारा भागती हुई मुक्सिम के पास गई और उसके आगे चॉकलेट पकड़ा दी। जो पकड़ते फ़ौरन मुक्सिम ने उससे उसके पैकेट में से निकाला और थोड़ी सी अलीसा की जानिब बढ़ाई।
मेरी जान थोड़ी सी ये खा लो, ठीक हो जाएगा।
मुक्सिम उसे प्यार से बोलता उसके मुंह में चॉकलेट डालने लगा, जबकि उसे इस चीज़ की कोई परवाह नहीं थी कि उसके सामने कोई और भी अफराद बैठे उसी को देख रहे हैं। उसे सिर्फ अपनी बीवी की परवाह थी, अपनी मोहब्बत की परवाह थी जो इस वक्त शदीद खांसी की तकलीफ़ से गुजर रही थी। थोड़ी बहुत चॉकलेट खाने के बाद अलीसा की खांसी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो गई थी, जबकि खांसी की वजह से उसकी आंखों में पानी जमा हो गया था और आंखें लाल अंगारा बन चुकी थीं और चेहरा भी सुर्ख हो चुका था।
कुछ बेहतर हुआ?
मुक्सिम झुकते उसकी आंखों में आई नमी को अपने हाथों से साफ करते हुए बोला तो अलीसा ने आहिस्ता से हाँ में सर हिलाया, जबकि मुक्सिम की इस कदर फिक्रमंदी पर सबने अपनी मुस्कुराहट दबाई थी, क्योंकि वो कुछ ज़्यादा ही पोसेसिव था अलीसा के मामले में और उसकी यही फिक्रमंदी सबा की आंखों में किसी कांच की तरह चुभ रही थी।
ठीक हो बच्चे?
आलिम साहब अलीसा की जानिब देखते हुए बोले तो अलीसा ने मुस्कुरा कर इस बात में सर हिला दिया, जबकि उसे अपने गले में शदीद जलन का एहसास हो रहा था।
फरी, हम रूम में जा रहे हैं, कुछ हल्का फुल्का सा बनवा कर लाओ अपनी भाभी के लिए।
मुक्सिम इफ्रा की तरफ देखते हुए बोला, जी भाई ठीक है, आप जाएं, भाभी को लेकर मैं बनवा कर लाती हूँ। इफ्रा ने मुस्कुरा कर जवाब दिया तो मुक्सिम भी इस बात में सर हिलाता अलीसा को साथ लिए अपने कमरे की जानिब चल दिया।
मिसेस, अपने शोहर के लिए भी कुछ बना दो।
जहांज़ेब इफ्रा की तरफ देखते शरारत भरे लहजे में बोला, क्यों, आपसे ये नाश्ता नहीं खाया जा रहा क्या? इफ्रा एक नज़र सबकी तरफ देखती हुई बोली, जो अपना अपना नाश्ता करने में मसरूफ़ थे।
नहीं, मेरा कुछ और खाने का दिल है, और वो भी कुछ और तरीके से।
जहांज़ेब इफ्रा की तरफ देखते सो मायने अल्फाज में बोला, जो इफ्रा को तो बिल्कुल भी समझ नहीं आए थे। क्या खाना है आपको, आप मुझे बता दें, मैं आपको बना कर ला देती हूँ। इफ्रा भी अपनी ही फिक्रमंदी से बोली थी, क्योंकि उसके लफ्ज़ों के पीछे छुपे मकसद को वो नहीं समझ सकी थी।
नहीं मिसेस, उसके लिए तुम्हें ज़्यादा मेहनत करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, और ना ही ये मेहनत वाला काम है। ये तो बस खामोशी वाला काम है, जिसमें तुम बस खामोश रहो, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है।
जहांज़ेब के छुपे लफ्ज़ों में वाज़ेह बेबाक बात को समझने इफ्रा एकदम से सुर्ख पड़ी थी। आपको ज़रा शर्म नहीं आती? आप सबके बीच में बैठकर मुझसे ऐसी बातें कर रही हैं। इफ्रा ने उसे शर्म दिलानी चाहिए, जो शर्म के शीन से भी नावाकिफ था।
नहीं, ये काम तो बाखूबी तुम सर अंजाम देती हो, तो मैं शर्म करके क्या करूँगा? इसलिए मुझे शर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी बीवी काफ़ी शर्म वाली है और ये काम काफ़ी अच्छे से सर अंजाम देती है।
जहांज़ेब मज़ीद बेशर्मी से बोलता उसे और दबा गया, जबकि इफ्रा का अब जहांज़ेब के पास बैठना मुहाल हो गया था। इफ्रा एकदम से अपनी कुर्सी से उठी और वहाँ से जाना चाहा, जबकि जहांज़ेब उसका हाथ पकड़ के उसे दोबारा कुर्सी पर बैठा चुका था। इफ्रा के अचानक उठने से सबने इफ्रा की जानिब देखा था, जबकि सबको अपनी तरफ देखता पाकर इफ्रा घबरा सी गई थी।
वो मैं भाभी के लिए कुछ बनवा दूँ, वो इंतज़ार कर रही होंगी। इफ्रा ने सबकी तरफ देखते उठने की वजह बताई, जबकि टेबल के नीचे से मुसलसल मुज़ाहमत करती जहांज़ेब के मजबूत फौलादी हाथ से अपना हाथ छुड़वाने की जद्दोजहद कर रही थी। हाँ बेटा जाओ, कुछ अच्छा सा बनवाना, समरा बेगम इफ्रा की तरफ देखते हुए बोली और वो सब अपने नाश्ता करने में दोबारा मसरूफ़ हो गए। छोड़े मेरा हाथ, ये क्या कर रहे हैं? मुझे भाभी के लिए कुछ बनवा कर भेजना है। इफ्रा जहांज़ेब की तरफ देखती हल्की आवाज़ में बोली।
ठीक है, लेकिन मेरी एक शर्त है। अगर तुमने रात की तरह मुझसे छुपने की या मुझसे दूर भागने की कोशिश की तो यकीन मानो रात वाली सज़ा शायद तुम भूलनी नहीं होगी, उससे भी बुरी सज़ा दूंगा।
जहांज़ेब उसे अपने रात के किए अमल को याद दिलाते हुए बोला, जबकि इफ्रा की आंखों के सामने रात के तमाम मनाजिर घूमने लगे कि कैसे जहांज़ेब ने उसके होश अच्छे तरीके से ठिकाने लगाए थे। ठीक है, मैं आपसे नहीं छुपूंगी, आप प्लीज़ मेरा हाथ छोड़ दें। इफ्रा जहांज़ेब की तरफ देखती हुई बोली तो जहांज़ेब ने मुस्कुराकर उसका हाथ छोड़ दिया और वो वहाँ से फ़ौरन उठती तेज़ी से किचन की तरफ भाग गई और पीछे एक बार भी मुड़कर नहीं देखा, जबकि उसकी इस स्पीड पर जहांज़ेब ने बहुत मुश्किल से अपना कहके का गला घोंटा था। मुक्सिम अलीसा को लिए कमरे में दाखिल हुआ और उसे नरमी से बेड पर बिठाया और खुद उसके सामने बैठ गया। उसका दोनों हाथ अपने हाथों में थामे और बागौर उसकी आंखों में देखने लगा जो अभी तक सुर्ख ही थी।
मेरी जान, अब ठीक हो तुम?
मुक्सिम उसकी सुर्ख आंखों पर लब रखते हुए बोला, जी। अलीसा ने सिर्फ इतना सा ही जवाब दिया।
मेरी बीवी इतनी नाजुक होगी, मुझे तो पता ही नहीं था।
वो मुक्सिम उसकी तरफ देखते मुस्कुराया तो अलीसा ने नज़र उठाकर मुक्सिम की तरफ देखा, जबकि जवाब उससे कोई भी नहीं दिया था।
क्या बात है, मेरी जान इतनी खामोश खामोश क्यों हो? कोई परेशानी है क्या?
मुक्सिम उसे नरमी से अपने हसार में लेता हुआ बोला, वो मीर, मुझे वो सबा अच्छी नहीं लगती। आखिर अलीसा ने अपने दिल की बात मुक्सिम के आगे आया कर ही थी।
क्यों अच्छी नहीं लगती?
मुक्सिम उसके माथे को लबों से छूते हुए बोला, बस ऐसे ही। अलीसा नजरें झुकाते हुए बोली,
किसी पर भी ध्यान मत दो और ना ही देने की ज़रूरत है। वो सिर्फ मेहमान है इस हवेली में, कुछ दिनों तक वापस चली जाएगी। तुम सिर्फ मुझ पर ध्यान दो और किसी पर नहीं।
पहले संजीदगी से और आखिर में शरारत से बोलता मुक्सिम उसके गाल पर रब रख गया।
चलो तुम्हें एक बात बताता हूँ।
मुक्सिम अलीसा की तरफ देखते हुए बोला तो अलीसा ने सवाल नज़रों से मुक्सिम की तरफ देखा।
हम अपने हनीमून पर जा रहे हैं और अब ये तुम बताओगी कि तुम कहाँ जाना चाहती हो।
मुक्सिम उसके दूसरे गाल पर भी लब रखते हुए बोला, जबकि मुक्सिम की बात सुनते अलीसा एकदम से खुश हुई थी।
हैं सच्ची, हम कहाँ जाएंगे?
अलीसा एक्साइटेड होते हुए बोली,
जहाँ हमारी बेगम कहेंगी हम वहीं पर जाएंगे।
मुक्सिम नज़र भरकर अलीसा की तरफ देखते हुए बोला, जो आज सुर्ख रंग का जोड़े में मलबूस हल्का फुल्का मेकअप किए और अपने चेहरे पर मुक्सिम की कुर्बत का रंग लिए बहुत खूबसूरत लग रही थी। खूबसूरत तो वो उसे हमेशा से बहुत लगती थी और हर हाल में लगती थी, मगर मुक्सिम की कुर्बत के रंग उसके चेहरे पर साफ आया थे और मुक्सिम को इन्हीं रंगों से मज़ीद इश्क होने लगा था।
हम तुर्की चलेंगे, अलीसा मुक्सिम की तरफ देखती मुस्कुरा कर बोली।
जहाँ मेरी जान का दिल करेगा हम वहीं पर जाएंगे।
मुक्सिम उसे खुमार आलूदा निगाहों से देखता एकदम से उसके बाल खोल चुका था, जबकि मुक्सिम को वापस रात वाली टोन में आता देखकर अलीसा के होश उड़े थे। अलीसा के बाल खोलकर मुक्सिम ने साइड पर किए और झुककर उसकी गर्दन पर पी के लम्स छोड़ने लगा। मीर, अलीसा मुक्सिम का शिद्दत भरा लम्स अपनी गर्दन पर महसूस करती तड़प कर बोली। मीर प्लीज़। अलीसा मुक्सिम को पीछे ना हटता देखकर दोबारा बोली। अलीसा के पुकारने पर मुक्सिम ने पीछे हटते हुए अलीसा की जानिब देखा, जिसका चेहरा खतरनाक हद तक सुर्ख पड़ चुका था।
मुझे तुम्हारे चेहरे पर आए अपनी गुर्बत के रंगों से बेपनाह इश्क है।
मुक्सिम बहके हुए अंदाज में बोलता उसके लबों को शिद्दत से चूम चुका था, जबकि मुक्सिम के शिद्दत भरे लम्स पर अलीसा काम कर रह गई थी। मीर प्लीज़, मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रही, अलीसा लंबे लंबे सांस लेती हुई बोली, जबकि मुक्सिम के चेहरे पर दिल फरेब मुस्कुराहट रेंग गई। वो ये जानता था कि अलीसा उसकी शिद्दतों को नहीं बर्दाश्त कर पाती। ये बात उसने सिर्फ दो दिन में ही जान ली थी कि वो नाजुक जान लड़की से उसकी शिद्दतों को बर्दाश्त करना बेहद मुश्किल है। भाई मैं अंदर आ जाऊँ अभी? मुक्सिम अलीसा को कोई जवाब देता उससे पहले ही कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ और उन्हें इफ्रा की आवाज़ सुनाई दी, जो कमरे में आने की इजाज़त तलब कर रही थी।
हम्म, आ जाओ।
मुक्सिम बेड से उठते हुए बोला, जबकि अलीसा ने अपना सुर्ख चेहरा छुपा लिया था। इफ्रा हाथ में ट्रे पकड़े अंदर दाखिल हुई और सीधा अलीसा के सामने आकर बैठ गई, जबकि मुक्सिम अपना फ़ोन लेता कमरे से जा चुका था, क्योंकि उसे दाद की मुसलसल कॉल्स आ रही थी, जिसे उसने अभी तक रिसीव नहीं किया था। दाद हावर को ढूंढने और उसकी मालूमात लेने के लिए दुबई गया हुआ था, जिसकी वजह से वो मुक्सिम की शादी में भी शिरकत नहीं कर पाया था।
हाँ बोलो दाद।
मुक्सिम कॉल रिसीव करता फ़ोन अपने कान से लगाते हुए बोला।
सर, खबर मिली है कि हावर पाकिस्तान में ही मौजूद है और वो अकेला नहीं बल्कि उसके साथ कोई और भी मिला हुआ है और वो बहुत बड़ी गेम प्लान कर रहा है। पाकिस्तान से बाहर उसका कोई नामो निशान मुझे नहीं मिला, लेकिन ये बात कंफर्म है कि हावर पाकिस्तान में ही मौजूद है।
दाद ने मुक्सिम को तमाम तफसील बताई।
ठीक है, तुम्हारी फ़्लाइट कब की है?
मुक्सिम ने संजीदगी से पूछा।
जी सर, आज शाम की।
दाद ने मुक्सिम को वापसी की खबर दी।
ठीक है, कल मुझे तमाम मालूमात के साथ तुम मेरे सामने चाहिए हो।
मुक्सिम उसे हुक्म देते हुए बोला।
जी ठीक है सर।
दाद के बोलते ही मुक्सिम कॉल काट चुका था।